सुप्रीम कोट में सुभार को कावड यात्रा नेम प्लेट विवाद मामले में सुनवाई हुई इस दौरान कोट ने उत्तर प्रिदेश सरकार के उस पैसले पर अंत्रिम रोक लगा दी है जिसमें कावड रूट पर दुकानदारों को अपनी पहचान बताने को कहा गया था अदालत ने कहा कि दुकानदारों को अपना नाम या पहचान उजागर करने की जरूरत नहीं है कोट ने कहा कि दुकानदारों को बस खाने का प्रकार बताना होगा दुकानदार, दुकान पर शाकाहारी या फिर मासाहारी किस प्रकार का खाना बेच रहे हैं बस ये बताना होगा इस संबन में कोट ने उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मद्य प्रदेश सरकार को कनोटिस जारी कर दिया है साथ ही अदालत ने ये भी कहा कि अगर याचिका करता अन्य राज्यों को भी इन में शामिल करना चाहता है तो उन राज्यों को भी नोटिस जारी किया जाएगा इस मामले में अगली सुनवाई 26 जुलाई को होगी सुप्रीम कोट के इस पैसले के बाद आयोध्या के संत और व कामर यात्रा में जो भी मार्ग हैं उसमें जितनी भी दुकाने हैं खास समगली उस पर नेम प्रेट लगाना या हम मैं मानता हूं कि एक सुचिता और पभित्रता के आधाया पर हमारे मानने मुख्यमंत्री जी ने आदेश ओदिशा निदेश संपुर उत्तपदेश के लेकिन मानने शुक्तिम कोड से अग्रा भी मैं करता हूं जैसे दिवाकरा चारे महराज कि क्या थूक जिहाद के शमर्थक हैं आप क्या आप जो है इस्लामिक धर्मांत्रन के शमर्थक हैं आप क्या अनेका अनेक जिहाद जिस प्रकार से चलाया जा रहा है उसका समर्थन कर जाएं जिससे थूक जिहाद पर प्रतिबंद लगे पूंड रूप से धर्मांतरण पर प्रतिबंद लगे पूंड रूप से जिहाद पर प्रतिबंद लगे अब कोट के आदेश का पारन करना चाहिए कोट की आग्यां का उलंगान करना ठीक नहीं है लेकिन योगी आधित तनात्स ने जो नियम बनाया था वो अनुकूल था कि सब को अपना चिन बताना चाहिए परिचे बताना चाहिए इसलिए कि कौन क्या है भोजन में कौन क्या खाता है कौन क्या नहीं खाता है यह स्वाभाविक है कि इस देश के अंदर कुछ ऐसे अराज़क्तत लोग हैं जो हिंदू धर्म को गजनान करने के दिश्टर करका कुछ अकरच रहे हैं उसको दूर करने के लिए यह जो नियम यो पहचान होनी चेहिए इसलिए तो आधार काड़ बनाया गया है, जब मनुस्य की पहचान आधार काड़ भारत ने बनाया है, तो उसकी पहचान होना चाहिए कि कौन क्या है, किस जाती का है, और यह जो नियम था बहुत अच्छा था, लेकिन सुपरेम कोट के आधे इसका पार अगर अपना नेम प्लेट लगाते हैं और उनकी पहचान करने लिए नेम प्लेट वाला बात हुआ था लेकिन सुप्रीम कोड ने किसी एक समासवी संस्था ने वहां पर हलब नामा दायर किया कि मतलब इस पर रोग लगा दी गई है लेकिन मुझे नहीं लगता है कि सुप्री कि इसमें धर्म से संबंदी जितने भी लोग है अपना नाम लगाएं अपना नेम प्लेट लगाएं और नेम प्लेट लगाने के बाद लोग उनके दुगां पर जाते हैं ने जाते हैं यह तो उसका आस्था कभी सब्सक्राइब को अपनी जगा पर रोग लगाई है उसने नहीं किया है लेकिन सुप्रीम कोड अगर जो फैसला लेगा तो सही लेगा लेकिन सुप्रीम कोड को यह बात का संग्यान लेना चाहिए अंत्रिम लोग लगाया है लेकिन कुल मिलाके सुप्रीम कोड को संग्यान लेना चाहिए कि ऐसे जगहां पर वह अपने जगहां पर सही नाम पता बताएं और सही जगह से लोग दुकांदार को लोग तस्दिक करें करें कि सुप्रीम कोड ने रूख लगाया तो उसका सम्मान हम करते हैं सुप्रीम कोड का लेकिन उनको स्यंग्यान में लेना चाहिए कि यहां पर जो धोखा करते हैं भाई लोग नाम प्लेट गोड्डू है पिंटू है या वकील है उसमें आण में मुस्लिम लोग रहते हैं और धर्म खराब कर देते हैं लोकल 18 के लिए आयोध्या से सरवेश श्रिवास्तव की रिपोर्ट